ना आटा गूंदना, ना ही बेलना और मिनटों में 50 से भी ज़्यादा पराठे बना के कर लोगे तैयार, वो भी एकदम फूले फूले और सॉफ्ट सॉफ्ट। स्पेशली जब भी हम स्टफ्ड वाले पराठे बनाते हैं तो हमारी जो स्टफिंग होती है वो बाहर आ जाती है या फिर वो फट जाते हैं और घंटों इतनी सारी मेहनत करने में हमें आलस आ जाता है तो हम अपनी फेवरेट चीज़ को यूँ ही स्किप कर देते हैं। लेकिन आज आपके लिए ऐसी recipe लेकर आई हूँ जिसे आप मिनटों में 50 से भी ज़्यादा पराठे बना लोगे। और आज हम बना रहे हैं paneer paratha, यानी स्टफ paneer paratha आज हम बना के तैयार करेंगे। बहुत ही हाई प्रोटीन recipe है, आप इसे वेट लॉस के थ्रू भी ट्राई कर सकते हैं और बहुत ही कम ऑयल में आप इसे बना सकते हो फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम पनीर लिया है, आप अपने हिसाब से यहाँ पर पनीर को थोड़ा कम या फिर ज़्यादा कर सकते हो। आज जो हम पराठे बना रहे हैं इसमें आपको ना ही आटे को गूंदने की मेहनत करनी है, ना ही बेलना पड़ेगा। बस आपको इसे पानी के साथ मिक्स करना है और बना लेने हैं ढेरों पराठे। फ्रेंड्स, मेरी recipe अगर आपको आज की ये पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके ही जाइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा क्या कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और इसे फैमिली ग्रुप में ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा। इसमें कुछ चीज़ें ऐड कर देंगे, जैसे बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और डाल देंगे हम इसमें बारीक कटा हुआ हरी मिर्च। हरी मिर्च इस recipe में बहुत ही अच्छा लगता है। साथ ही थोड़ा सा सफ़ेद जीरा ऐड किया है मैंने और अब इसमें हम थोड़े से स्पाइसेस और ऐड करेंगे। इससे जो पराठे आज हम बनाएंगे ये काफ़ी तीखे चटपटे बनेंगे। हाफ टी स्पून यहाँ पर हम ऐड कर देंगे काली मिर्च का पाउडर और चिली फ्लेक्स इसमें डालेंगे। इससे बहुत ही अच्छे से लुक भी आती है और खाने में भी काफ़ी टेस्ट देता है। नमक डाल दिया यहाँ पर मैंने स्वाद अनुसार, भुने हुए जीरे का पाउडर और चुटकी भर हल्दी हम इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही हाफ टी स्पून या फिर क्वार्टर टी स्पून इसमें हमने लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर दिया है, क्योंकि हमने इसमें ग्रीन चिलीज भी ऐड की है। थोड़ा सा धनिया पाउडर डालेंगे और यहाँ पर हमने ऐड कर दी है वाइट तिल और लास्ट में हमने इसमें ऐड किया है आमचूर पाउडर। इसके बाद खूब सारा धनिया इसमें ऐड कीजिएगा। इस recipe में धनिया का जो फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छा आता है और जितने भी स्पाइसेस मैंने इसमें ऐड किए हैं ये सारे स्पाइसेस इस recipe में चार चांद लगा देंगे, यानी बहुत ही अच्छे से तीखे चटपटे आपके जो पराठे हैं वो यहाँ पे बन के तैयार होंगे। अगर आपको तीखा चटपटा खाना पसंद है तो इस recipe को एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। स्पेशली सुबह के breakfast में या फिर शाम के नाश्ते में आप इसे बना सकते हैं, स्पेशली लंच में भी आप इसे इंक्लूड कर सकते हो। और अब इसमें हम एक कप गेहूं का आटा ऐड करेंगे। यहाँ पर मैं मैदा बिल्कुल भी ऐड नहीं कर रही हूँ, बस एक कप आपको गेहूं का आटा ऐड कर देना। तो जितना हमने पनीर लिया था उतनी ही क्वांटिटी यहाँ पर आपको गेहूं के आटे की लेनी है। इक्वल क्वांटिटी में हमें दोनों चीज़ें ले लेनी है और आटा डालने के बाद यहाँ पर हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद उतना ही मैंने पानी ले लिया है जितना यहाँ पर मैंने इसमें आटा ऐड किया है।
पानी आप इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डालें, क्योंकि जब भी आप इस तरह की किसी लिक्विड डो से कोई recipe तैयार करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर पानी को थोड़ा-थोड़ा करके ही डालें, क्योंकि अगर इकट्ठा आप पानी इसमें ऐड कर देते हैं और अगर गलती से भी ज़्यादा हो जाता है तो आपकी जो ये recipe है पूरी बिगड़ जाती है, फिर आपको एक्स्ट्रा और आटा इसमें ऐड करना पड़ेगा। और देख सकते हैं हम इसे एक विस्क से अच्छे से फेंटेंगे, इसमें आटे की गुठलियाँ वगैरह नहीं रहनी चाहिए। पनीर को भी अगर आप कद्दूकस कर सकें तो कद्दूकस कर लें, नहीं तो आप इसे हाथों से अच्छे से मैश कर लें। और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारा बैटर है एक मिनट के अंदर ही बन के हो गया है तैयार। अब बैटर तो बन के हो गया है तैयार और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं मैंने बहुत ज़्यादा पतली नहीं रखी। अगर आप ज़्यादा पतली कर देते हो तो फिर आपको पराठे सेकने में काफ़ी ज़्यादा समय लग जाएगा। यहाँ पर गैस की आंच को आपको कम ही रखना है और उसके बाद इसके ऊपर हल्का सा ऑयल हम ब्रश कर लेंगे और जब तवा हल्का गर्म हो तभी आपको इस बैटर को डालना है। ये बात का आपको अच्छे से ध्यान रखना है। एक से दो कलछी हम इस पे ये बैटर डाल देंगे और अच्छे से इसी कलछी से हम इसके ऊपर फैला लेंगे। फ्रेंड्स, इस recipe को आप नॉनस्टिक तवे पर ही बना सकते हो, क्योंकि नॉर्मल तवे पर आप इसे हैंडल नहीं कर पाओगे। अगर कोई इसे बार-बार बनाता है तो फिर आप इसमें काफ़ी माहिर हो जाते हो, तो आप इसे किसी भी तवे पे बना सकते हो। लेकिन अगर बिगिनर हो आप तो आप इसे नॉनस्टिक पैन में ही बनाएं। कुछ सेकंड के लिए कवर कर दें और अच्छे से देखेंगे ये पूरी तरह से स्टीम हो जाएगा। फिर से इसे फ्लिप करेंगे और दूसरी साइड भी हम 30 सेकंड के लिए इसे कुक कर लेंगे। 30-30 सेकंड आपको इसे अच्छे से दोनों साइड से सेक लेना है और जब ये दोनों साइड से अच्छे से सेक जाता है तो ये बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहता है। और आप देखेंगे हल्का हल्का जब इसे प्रेस करेंगे और जब ये दोनों तरफ से अच्छे से सिक जाए उस स्टेज पर आपको गैस की फ्लेम को हाई कर देना है। जब आप इसकी फ्लेम हाई करोगे तो ये अपने आप ही फूलना शुरू हो जाएगा। कम फ्लेम में ये बिल्कुल भी नहीं फूलते हैं फ्रेंड्स, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो recipe को पूरा वॉच किया कीजिए, तभी आपको recipe समझ आती है, क्योंकि recipe के बीच में हम आपसे कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करते हैं जिसे अगर आप फॉलो करते हैं तो आप भी एक परफेक्ट सी recipe बना के तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ऊपर से थोड़ा-थोड़ा ऑयल लगा दिया है और आप देख सकते हैं जो ये पराठा है गुब्बारे की तरह फूल रहा है और आप यकीन नहीं करेंगे कि आपने इसे लिक्विड डो से बनाया है। मतलब लिक्विड डो से भी ऐसे फूले-फूले पराठे बनाए जा सकते हैं, ये देख सकते हैं आप बिल्कुल। और इसी तरह से एक-एक करके सारे के सारे पराठे हमें बना लेने हैं। और जब एक पराठा आप निकाल लें, तवे को थोड़ा ठंडा कर लें, उसके बाद ही बैटर ऐड करें। अगर आपको ऑयल की नीड लगती है तो थोड़ा ऑयल इसमें ऐड कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप नॉनस्टिक पैन पे बनाते हैं तो फिर बिना ऑयल के भी आप इसे निकाल लेंगे। बस दोनों साइड से आपको इसे कवर करके थर्टी थर्टी सेकेंड के लिए अच्छे से कुक करना होता है, तो ये अंदर तक बिल्कुल पक जाते हैं। फिर उसके बाद इसे दबा के प्रेस करते हुए अच्छे से इसे आपको सेकना होता है। फ्रेंड्स देख सकते हैं मैंने बहुत ही कम ऑयल में आज इन पराठों को बनाया है। तो आप अगर वेट लॉस में हैं तो सुबह के breakfast में एक पराठा आराम से ले सकते हैं और आपको ये अच्छा वेट लॉस भी देगा। और ऊपर से भी थोड़ा सा ऑयल मैं यहाँ पे लगा रही हूँ, आप कम तेल में भी इसे बना सकते हैं या आप इसे बिना ऑयल के बना लें और ऊपर से थोड़ा सा देसी घी लगा के इसे सर्व कर सकते हैं। तो एक एक करके यहाँ पर देखिए मैं आपको पराठे बना के दिखा रही हूँ। ऐसा नहीं है कि मैंने एक ही पराठा बना के दिखाया है, सारे पराठे मैं आपको फटाफट बना के यहाँ पर दिखा दूंगी, क्योंकि अगर ज़्यादा पूरे पराठे का पूरा प्रोसेस दिखाऊंगी तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा सा मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ कि हमारे सारे पराठे एकदम सिके-सिके और फूले-फूले बन के तैयार हुए हैं। बस आपको इस बात का फ्रेंड्स ध्यान रखना है, दोनों साइड से तेल लगाने से पहले आपको पराठों को अच्छे से सेक लेना है। एक बारी जब अच्छे से ये सिक जाते हैं तो बस ऊपर से आप ऑयल लगाकर दो बारी फ्लिप करोगे और आपका जो पराठा है यहाँ पर बन के हो जाएगा तैयार। और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा दिख रहा है स्टफ्ड पराठा। तो अब आपको घंटों किचन में खड़े होकर मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बहुत आसानी से आप पचास से भी ज़्यादा पराठे बना सकते हो पंद्रह से बीस मिनट में। तो यकीन मानिए ये प्रोसेस बहुत ही आसान है। मैंने इससे पहले भी आपके साथ aloo ke parathe की recipe शेयर की थी फ्रेंड्स, जिसे आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया है। उसी वीडियो की तरह आप इस वीडियो को भी प्यार दीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ही फटाफट से बन जाते हैं और हाई प्रोटीन recipe है। पनीर स्टफ किया है मैंने इसमें, आप चाहें तो इसमें आलू या फिर प्याज कुछ भी डाल सकते हैं और उस तरह से आप लिक्विड डो से पराठे बना के तैयार कर सकते हैं। तो एक एक पराठा मेरा फूला है और बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बन के हुआ है तैयार। अभी हम इसे चेक करेंगे कि कितना सॉफ्ट बना है नॉर्मल पराठों के मुकाबले, और इससे आप आराम से रख दें। अगर आप इसे पूरा दिन भी फ्रेंड्स रखेंगे तब भी ये उतना ही नरम रहेगा। और यहाँ पर मैंने इसे आम के अचार के साथ सर्व किया है। अगर आपको इसकी recipe चाहिए आम के अचार की तो चैनल पर अपलोडेड है, आप जाके देख सकते हैं। और देखिए एकदम नरम नरम सॉफ्ट सॉफ्ट पनीर के स्टफ्ड पराठे यहाँ पे बन के तैयार हैं। आप भी इस recipe को ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।